आज से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं Next.js. Next.js React का एक फ्रेमवर्क है जो कि बहुत सारी चीज़ों को आसान बना देता है। इस वीडियो में हम लोग यही देखने वाले हैं कि क्या होता है Next.js और क्यों इसको इस्तेमाल करना है। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's roll the intro. So Next.js है क्या और Next.js को क्यों हम लोग इस्तेमाल करें? तो Next.js एक फ्रेमवर्क है, इसको इस्तेमाल किया जाता है बड़ी ऐप्स को बनाने के लिए, बड़े प्रोजेक्ट्स को बनाने के लिए। What does बड़ी ऐप मीन, या बड़े प्रोजेक्ट से मेरा क्या मतलब है? अब जैसे मान लो कि मुझे क्लोन बनाना है, मान लो एयरबीएनबी का, या मुझे क्लोन बनाना है ओयो का, या फिर मुझे क्लोन बनाना है let us से किसी भी एक वेबसाइट का, CodeWithHarry का या गिटहब का, तब बहुत सारी चीज़ें एक ऐप में हो रही होंगी। जैसे मान लो मैं नेटफ्लिक्स बना रहा हूँ, नेटफ्लिक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें चल रही हैं। नेटफ्लिक्स के अंदर चल रहा है मेरा ऑथेंटिकेशन, नेटफ्लिक्स के अंदर चल रहा है मेरा सारा कंटेंट जो कि मैंने डाला हुआ है उसको मुझे किसी ना किसी तरीके से एक जगह पर रखना है और वहाँ से फेच करना है। फिर मुझे ये भी इंश्योर करना है कि कौन से कंपोनेंट में कब क्या चीज़ दिखे। फिर मुझे ये भी इंश्योर करना है कि React का इस्तेमाल करके पेज लोड ना हो। तो ये सारी चीज़ें Next.js के थ्रू आसान हो जाती हैं, क्योंकि Next.js आपको ए पी आईज़ बनाने की भी फंक्शनैलिटी देता है, यानी कि आपको जो React में मिल रहा है वो तो मिल ही रहा है, लेकिन उसी के साथ साथ आपको राउटर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें होती है फाइल बेस्ड राउटिंग। क्या है ये, इसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा। और Next.js के अंदर SEO के टूल्स होते हैं, फिर डेटा को रेंडर करने के लिए अलग-अलग तरीके होते हैं, सबके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ज़्यादा आप लोग कंफ्यूज मत होना। अभी हम लोग सिंपली क्या करेंगे, Next.js को इंस्टॉल करेंगे। और Next.js को इंस्टॉल करने के लिए आपने सिंपली क्या करना है, N P X create next app at the rate latest ये कमांड चला देना है और आप एक नई नेक्स्ट ऐप बना सकते हो। ठीक है, दिखाता हूँ आप लोग को ये चीज़ कैसे होती है। तो देखो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको वी एस कोड में खोल लेंगे। सबसे पहले इसको मैंने वी एस कोड में खोल लिया, तो मैं यहाँ पर टर्मिनल को खोलूँगा और यहाँ पर इस कमांड को पेस्ट कर दूंगा। आप देखो मैंने यहाँ पर इस कमांड को पेस्ट कर दिया। अब ये मुझसे पूछेगा कि भाई क्या आप अपने जो आपकी ऐप है उसका क्या नाम आप रखना चाहते हो। मैं इसका नाम रखूँगा फर्स्ट, क्योंकि ये मेरी फर्स्ट ऐप है। क्या आप टाइपस्क्रिप्ट यूज़ करना चाहते हो? मैं कहूँगा नो। क्या आप येसलिंट यूज़ करना चाहते हो? मैं कहूँगा येस। क्या आप टेलविंड यूज़ करना चाहते हो? मैं कहूँगा येस। एस आर सी डायरेक्टरी आप यूज़ करना चाहते हो क्या? मैं कहूँगा नो। ठीक है, ऐप राउटर यूज़ करना चाहते हो? मैं कहूँगा येस, ये रिकमेंडेड है। अब मैं बताऊँगा ये सब चीज़ें क्या है। क्या आप इंपोर्ट एलियास जो है कस्टमाइज़ करना चाहते हो? नहीं। ठीक है, आप ये सारे ऑप्शंस के साथ आगे बढ़ो, जो जो मैंने किया है वो वो आप करो अगर आप बिगिनर हो तो। और आपकी जो ऐप है वो बनना स्टार्ट हो गई है, यानी कि जो फर्स्ट वाला फोल्डर है इसके अंदर आपकी ऐप बन रही है। ठीक है, और ये ऐप जैसे ही बन जाएगी इसके अंदर बहुत सारी फाइल्स जनरेट हो रही हैं, और वो फाइल्स क्या करती हैं, जैसे कि हमने देखा था वीट ऐप हम बनाते थे और N P M create Vite at latest करके, उसी तरह Next.js की एक ऐप हम लोग बना रहे हैं जिसमें हम React ही लिखेंगे, लेकिन थोड़े बहुत चेंजेस होंगे फॉर गुड। क्या है Next.js, आप लोगों को इसी वीडियो में मैं सब कुछ बताऊंगा। अब देखो सक्सेस हो गया, आपका जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट है वो बन गया है यहाँ पर, ठीक है। अब अगर आप लोगों ने Node.js install नहीं किया, अगर आप लोग डायरेक्टली ये वीडियो देख रहे हो फॉर सम रीज़न, तो आप Node.js ज़रूर इंस्टॉल कर लेना यार, क्योंकि Node.js के थ्रू ही सब कुछ हो रहा है, NPM वगैरह। I hope that is obvious. तो उसको बंद करते हैं और अब मैं क्या करूँगा, इस फर्स्ट वाले फोल्डर को खोल लूँगा। तो आप दो तरीके से ये चीज़ कर सकते हैं, या तो आप VS Code को बंद करके फर्स्ट वाला फोल्डर खोल लो, ओपन विद कोड कर लो, फर्स्ट वाले फोल्डर में जाकर यहाँ पर शिफ्ट राइट क्लिक करके ओपन विद कोड कर लो। नहीं तो आप क्या कर सकते हो, एक कमांड बताता हूँ आपको, कोड माइनस are और फर्स्ट। तो कोड माइनस are करके यहीं पर खुल जाएगा आपका ये फर्स्ट वाला फोल्डर, ठीक है। तो यहीं पे खुल जाएगा, आप देखो, और ये खुल गया। अब आप देखो यहाँ पर क्या क्या दिया हुआ है हमको। एक तो ऐप डायरेक्टरी दी हुई है, फिर हमारे पास नोड मॉड्यूल्स हैं, फिर हमारे पास पब्लिक है, और ये सारी फाइल्स बनी हुई हैं। टेलविंड के लिए भी हमारे पास यहाँ पर तामझाम दे रखा है। आप यहाँ पर सिंपली जिस तरह से पहले N P M run dev करते थे वैसे ही N P M run dev करो, और जैसे ही आप N P M run dev करोगे एक डेवलपमेंट सर्वर आपका स्टार्ट हो जाएगा लोकल होस्ट 3000 पर। और आप देखो लोकल होस्ट 3000 पर आपको एक ऐप मिल गई है और ये है Next.js by Vercel। और करते इसमें वही है जो कि हम वीट ऐप में कर रहे थे, जो कि React में कर रहे थे। कुछ चेंजेस हैं लेकिन, और वो क्या चेंजेस हैं और वो चेंजेस क्यों बढ़िया हैं, क्यों वो चेंजेस इतने बढ़िया के लिए किए गए हैं कि आप भी कहोगे कि यार ऐप बनाना कितना आसान है इसमें। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, Next.js के फोल्डर स्ट्रक्चर को समझेंगे कि ये फोल्डर्स क्यों दिए गए हैं। आप देखो कि यहाँ पर जो Next.js होता है इसमें एक ऐप डायरेक्टरी होती है। Next.js को दो तरीके से किया जा सकता है, एक होती है ऐप डायरेक्टरी के थ्रू और एक होता है पेजेस के थ्रू। तो यहाँ पर देखो, आप जब भी Next.js की डॉक्यूमेंटेशन पे जाओगे तो आपको यूजिंग ऐप राउटर और यूजिंग पेजेस राउटर देखने को मिलेगा। हम यूज़ करेंगे ऐप राउटर को क्योंकि ये लेटेस्ट है, पेजेस राउटर पुराना है काफ़ी, ठीक है। तो Next.js 12 में सिर्फ पेजेस होता था, ऐप राउटर नहीं होता था, लेकिन Next.js 13 से ऐप राउटर आया है एंड ऐप राउटर ही हम लोग यूज़ करेंगे क्योंकि यही फ्यूचर है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को मैं बता दूं। अब देखो हमें क्या करना है, मान लो मैं चाहता हूँ कि मेरा स्लैश पर ये वाला पेज दिखे मुझे, कौन सा पेज दिखे, जो भी हम यहाँ पर पेज डॉट जे एस है हमारा वो दिखेगा। तो यहाँ पर पेज डॉट जे एस के अंदर अगर मैं ये सब हटा दूँ और यहाँ पर लिख दूँ मैं डेव और डेव लिखूँ यहाँ पर, और मैं इसको JavaScript React कर लेता हूँ, JavaScript React React J S X कर लिया मैंने इसको, ताकि यहाँ पर मैं डिव लिखूँ तो मुझे इस तरह से मिले। I am home page इसको मैं कर दूंगा, ठीक है। तो मैं I am home page इसको कर दूंगा और ये भी हटा दो अभी, ठीक है। इनफैक्ट मैं पूरा ही हटा देता हूँ, आर ए एफ सी ई करूँगा और मैं यहाँ पर लिखूँगा डिव और लिखूँगा I am home page, ठीक है। तो मैंने ये लिख दिया और आप देखो यहाँ पर I am home page आ जाएगा, नथिंग न्यू इन दैट, ठीक है। यहाँ पर कुछ ग्लोबल स्टाइल्स हैं जिसकी वजह से आपको ये ब्लैक कलर दिख रहा है, हटा लोगे बिल्कुल रीसेट हो गया। आप यहाँ देखो I am home page लिख कर आ रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग को पता होनी चाहिए। मैं वापस से कर देता हूँ उसको ताकि डार्क मोड रहे हमारा एक्टिव, ठीक है। I am home page मैंने यहाँ पर लिखा तो I am home page आ गया। अब मान लो मैं चाहता हूँ कि स्लैश अबाउट पर मेरा एक अबाउट पेज बने, तो मैं क्या करूँगा, ऐप डायरेक्टरी के अंदर एक अबाउट नाम से फोल्डर बनाऊंगा, इसके अंदर बनाऊंगा मैं एक पेज डॉट जे एस और यहाँ पर मैं आर ए एफ सी ई करके क्या करूँगा, लिख दूंगा I am about, ठीक है। तो मैं यहाँ पर I am about करूँगा, तो जब मैं स्लैश अबाउट में जाऊँगा तो आप देखो यहाँ पर I am about आ जाएगा। ये है हमारी फाइल बेस्ड राउटिंग, यानी कि आपको जो जो राउट्स चाहिए आप क्या करते हो उसका फोल्डर बना लेते हो। और मान लो मुझे चाहिए कॉन्टैक्ट राउट, तो मैं क्या करूँगा, बनाऊँगा एक कॉन्टैक्ट फोल्डर और उसके अंदर मैं बनाऊंगा एक file page dot J S और आर ए एफ सी ई करूँगा, इसका नाम कॉन्टैक्ट कर देता हूँ और मैं लिखूँगा I am contact, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, मान लो मुझे कंपोनेंट्स बनाने हैं कुछ, तो मैं यहाँ पर मान लो एक कंपोनेंट बनाऊंगा और उसका नाम मान लो मैं रखता हूँ nav bar dot J S, R A F C E करूँगा, I am nav बार कर दूंगा और इस नैव बार को मैं इंपोर्ट करूँगा कहाँ पर, इस नैव बार को मैं इंपोर्ट कर लूँगा अपने, अ, यहाँ पर जो मेरा अबाउट पेज है एंड अपने होम पेज पर भी, ठीक है। तो मैं इस तरह से कर सकता हूँ, लेकिन मैं एक चीज़ और कर सकता हूँ, you know what, और वो ये है कि मैं अपने जो मेरा लेआउट है उसके अंदर डाल सकता हूँ इसको। आप देखो यहाँ पर ये लेआउट है जिसमें एच टी एम एल दिया हुआ है, बॉडी दिया हुआ है, और मैं चाहता हूँ कि बॉडी के जस्ट बाद मेरा नैव बार आए, ठीक है। तो मैं इंपोर्ट करूँगा नैव बार को और नैव बार यहाँ पर आ जाएगा। और आप देखो यहाँ पर एट द रेट का इस्तेमाल किया जा रहा है, इसके बारे में भी आपको बताता हूँ अभी क्या है, पर मैं यहाँ पर वही कर रहा हूँ जो कि हम अपनी वीट ऐप में किया करते थे, यानी कि मैंने इंपोर्ट किया नैव बार को और नैव बार को हमने यहाँ पर यूज़ कर लिया, ठीक है। और आप देखो अब जिस भी पेज पर मैं जाऊँगा वहाँ पर मुझे नैव बार देखने को मिलेगा। मैं अगर यहाँ पर लिख दूँ कॉन्टैक्ट तो मुझे यहाँ नैव बार देखने को मिलेगा, क्योंकि मैंने अपनी पूरी ऐप को नैव बार कंपोनेंट रख दिया है अपनी पूरी ऐप में, बॉडी के जस्ट बाद यहाँ पर नैव बार रख दिया है मैंने, ठीक है। I hope ये चीज़ समझ में आ रही है आप लोगों को एंड I hope कि ये चीज़ आपको बिल्कुल सही से क्लियर हो गई है। जब भी हम इंपोर्ट करते हैं कोई भी चीज़ Next.js के अंदर तो हम एट द रेट का इस्तेमाल करते हैं। एट द रेट मतलब सबसे बाहर वाली जो हमारी, जहाँ पर हमारा प्रोजेक्ट है वो। At the rate slash component मतलब सबसे आउटर में कंपोनेंट फोल्डर में जाओ। At the rate slash public मतलब पब्लिक फोल्डर में जाओ। तो इस तरह से आप जो है at the rate slash app भी कर सकते हो आप, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर पाओगे। एट द रेट क्या है, इंपोर्ट एलियस है बेसिकली, ठीक है, कि आउटर मोस्ट पे अगर आपको करना है तो इससे क्या होगा ना कि dot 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 slash dot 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 slash वो सब नहीं करना पड़ेगा आपको। और आपको जब, अ, बड़े प्रोजेक्ट्स बनाने का मौका मिलेगा Next.js में तब आपको पता चलेगा इसकी अहमियत, ठीक है। अभी के लिए आप इसको कुछ ऐसा समझ लो कि इस तरह से हम लोग इंपोर्ट करते हैं। आप इंपोर्ट nav बार लिखोगे ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो जाएगा, तो that should not be a problem, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या समझा, हमने ये समझा कि भाई देखो Next.js बिल्कुल React की तरह होता है, लेकिन इसमें मिलती है हमें फाइल बेस्ड राउटिंग, यानी कि जो भी हमें ए पी आई राउट्स या फिर राउट्स बनाने हैं, डायरेक्ट राउट्स, हम अबाउट और कॉन्टैक्ट ये इस तरह से फोल्डर बना के इसके अंदर हम पेज डॉट जे एस बना सकते हैं। और पेज डॉट जे एस हम जैसे ही बनाएंगे इसके अंदर, तो उसके अंदर हम जो भी डालेंगे वो हमारे स्लैश अबाउट पर आएगा, स्लैश कॉन्टैक्ट पर आएगा, और अगर हम सिर्फ स्लैश पे जाएंगे तो ये वाला पेज डॉट जे एस आएगा। तो मैं क्या करता हूँ कि अपने इस पेज पे आता हूँ, अ, अबाउट पे आता हूँ, और मैं यहाँ पर टेलविंड का इस्तेमाल करते हुए मैं लिखूँगा एच वन डॉट, यहाँ पर मैं ज़रा जे एस एक्स कर लेता हूँ उसको, ठीक है, मैं यहाँ पर लिखूँगा H one dot text XL, ठीक है, और यहाँ पर लिखूँगा मैं दैट से problem solved by Next.js, ठीक है। अब मैं यहाँ पर स्लैश अबाउट पे जाऊँगा, अगर आपको दिखाता हूँ मैं बैक करके, problem solve by Next J S, और हम यहाँ पर लिख सकते हैं एक यू एल लगा सकते हैं, ठीक है, और एल आई लिख सकते हैं। जो पहला मैं देना चाहता हूँ यह है, ये फुल स्टैक सॉल्यूशन है, ठीक है। दूसरी चीज़ ये कि ये फाइल बेस्ड routing देता है। मैं, मैं आपको सबसे ज़्यादा जो अहमियत वाले फीचर्स हैं उनके बारे में बता रहा हूँ। फाइल बेस्ड routing देता है ये, फिर इसके बाद फाइल बेस्ड routing के साथ साथ ये आप लोगों को देता है additional features like next router. In fact वो नेक्स्ट नेविगेशन में होता है, मैं लिखता हूँ like router from next navigation. इसका क्या मतलब है ये हम आने वाले वीडियोस में देखेंगे, बट अभी आप कुछ ऐसा समझ लो कि कुछ एडिशनल फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि राउटर फ्रॉम नेक्स्ट नेविगेशन, ठीक है। इसके बाद हमें देखने को मिलता है क्या, ऑप्टिमाइज्ड रेंडरिंग। क्या मतलब वो इस बात का, जो Next.js होता है वो बड़े आसानी से आप लोगों को रेंडरिंग के सॉल्यूशंस देता है। तो मैं अगर यहाँ पर लिखूँ ऑप्टिमाइज्ड रेंडरिंग, तो आपको रेंडरिंग के अलग-अलग तरह के सॉल्यूशंस देखने को मिलते हैं, जिसके बारे में हम लोग आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे। बट प्रीटी मच यही है Next.js के बारे में कि यार ये चीज़ों को बहुत आसान बना देता है, इसमें डेवलपमेंट करने में बड़ा मज़ा आता है। और Next.js के कुछ फीचर्स हैं जैसे कि, अम, आपके ऑप्टिमाइज रेंडरिंग और ए पी आईज़ बनाने में ईजी हो जाता है, मिडलवेयर को कॉन्फ़िगर करने में आसानी होती है। अब आप, अब अगर आप इसकी डॉक्यूमेंटेशन में भी जाएँ तो सब चीज़ें बेहद आसानी से लिखी हुई हैं और आपको कोई भी चीज़ ढूंढने में प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। अब अगर आप लोग ये टाइटल चेंज करना चाहते हो या आप इसका मेटा डिस्क्रिप्शन सेट करना चाहते हो तो आप यहाँ पर लेआउट में आ सकते हो, लेआउट डॉट जे एस के अंदर, जिसमें आप ये टाइटल जो कि पेज का टाइटल है उसको चेंज कर सकते हो। जैसे मान लो मैं इसको ब्लॉग करना चाहता हूँ और मान लो मैं इसका डिस्क्रिप्शन जो है वो देना चाहता हूँ कि I am a blog, तो ये I am a blog करके क्या होगा, ये कहाँ पर दिखेगा मुझे I am a blog. देखो ब्लॉग तो यहाँ पर दिख गया, I am a blog मुझे कहाँ पर दिखेगा आपको दिखाता हूँ। I am a blog यहाँ पर मेटा टैग के तौर पे दिखेगा एज मेटा डिस्क्रिप्शन। सो आने वाले वीडियोस में हम लोग Next.js को ही एक्सप्लोर कर रहे होंगे और उसी के साथ साथ हम और फीचर्स इसके देखेंगे। अभी आप लोग सिग्मा की playlist को एक्सेस कर लो क्योंकि इसी में मैं Next.js को पूरा बताने वाला हूँ। और अगर आप लोगों ने अभी तक इसको रिव्यू नहीं किया है तो आप फर्स्ट वीडियो में जाकर अपना एक रिव्यू ज़रूर ड्रॉप करें, कोर्स का रिव्यू, जिसमें आप पाँच में से स्टार्स देंगे मुझे और बताएंगे कि ये कोर्स कैसा लगा आप लोगों को और क्या किसी को ये फ्री कोर्स लेना भी चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.